हेलो फ्रेंड्स, मैजिकल थ्रेड्स में आपका स्वागत है, आज हम सलाईयों से यह पुंचू बनाएंगे, दो रंगों से मैंने इसे बनाया है, वाइट और मुझंटा कलर से, और यह देखिये, इसे मैंने सारी सीधी सीधी सलाईया बनकर कंप्लीट किया है, इसमें हमने को पॉम पॉम का बॉर्डर बनाया है, और नेक पर मैंने इसके यहां पर फलार बना कर लगाया है, और इसके मैंने क्रोशिय से बार एक किना रिकी है, पांस से साथ साल के बच्चे के लिए यह मैंने बनाया है, और इसे मैंने 180 फंदे डाल कर स्टार्ट किया है, और जो हमने 180 यहां से पहुंचो खिंचा खिंचा रहेगा तो फिर उसकी शेय पढ़िया नहीं आती इसलिए फंदे हमने एक बड़े नंबर पर डालने हैं थोड़ी मुट्टी स्लाइप डालने हैं हमने तो यहीं पहुंचो अगर आप आप किसी चोटे बच्चे के लिए बनाते हैं जैसे तीन से पांच साल के बच्चे के लिए बनाते हैं मैंने इसकी एक सोस्टी डाले हैं तो आप एक सो साथ जा एक सो सतर फंदे ले सकते हैं तीन से पांच साल के बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं जैसे यह मैंने पांच से बने गा दो पीसिस हमने पहले बनाई है एक हमने ये बनाया है । हमने ये साइड वाला और फिर हमने उसको और तरफ कि इस थरह से सई पॉंचू बना आ है कि अरह में इस वूल को मुंते हैं तो इसे हम तो अगर आप 9 पे बनाते हैं तब यह मेरमेंट्स हैं इसकी मेरमेंट्स आपको मैं इसकी बता देती हूं तो यह यहां पर अगर हम इसकी लेंथ देखेंगे तो यह 16 इंच इसकी लेंथ है इसी बीना बॉर्डर के अगर हम बॉर्डर को बीच में यहां इसको नहीं लेते तो यह 16 इंच है इस तरफ से देखेंगे तो यह इस तरफ से भी 16 है और नेक किसके 5 है 5.5 के करीब इसकी नेक है यह देखें और अगर हम इसको बॉर्डर के सहीच देखेंगे इसके समेथ देखेंगे तो यह 18 हिंच के करीब फिर इसकी टोटल लेंथ है दोने तरफ से तो चलिए हम पॉंचु बनाना शुरू करते हैं इस तरह की यह भूल है जिस पर मैंने इसको बनाया है तो चलिए पहले हम 8 नंबर की सलाई पर 180 180 फंदे लेंगे तो पॉंचू बनाने के लिए सबसे पहले हम 180, 180 फंदे हम डालेंगे और जो हम फंदे डालेंगे वो हम 8 नमबर सलाई पर डालेंगे और इसके बाद जो हम बुनेंगे, वो हम 9 नमबर सलाई पर बुनेंगे उस से फिर पॉंचू सोफ्ट रहेगा, और यह जो फूल है, वैसे हम इस फूल को 10 No Slipers बुना भुनते हैं, लेकिन पॉंचू आस इसका सब्सक्राइब हैं, ऊसलिए मैंने इसे 9 No Slipers बुनना है, और फंदे हमने इस तरह से का ढालने हैं, पंदे इसी तरह से इसमें डालने हैं जब हम इस तरह से फंदे डालते हैं तो यह सीजी साइड यह बनती जाती है और इसके बाद जब हम इसे बुनेंगे हमें साइड यह साइड हमें उल्टी दिखती है तो इसी तरह से फिर आप 180 स Found डालने यह तो यह सार है 180 स पन्दे मैंने 180 से डाल लिए तो इस तरह सेह मनें यह पहली स्लाइड बनना है नो नमबर की सलाई लगानी है तो यह उल्टा इस तरफ से दिखाई देता है जब हमने पहली सलाई बनानी है तो सारा यह पूंचों हमने सीधी सीधी सलाई डाल कर बनाना है इसमें उल्टी बनाई नहीं करनी हमने तो पहला फंदा भी हमने बून लेना है इस तरह से सारी सलाई हमने इसी तरह से complete करने है तो first सलाई सारी मैंने बुन ले सीधा सीधा बुनते हुए यह देखिए यह हमारे सीधी साइड दिखाई देती है यहाँ पर हमने second सलाई बनाने है सीधी साइड से भी और उल्टी साइड से भी दोनों तरफ से हम सीधा-सीधा ही बनेंगे, तो इसी तरह से हमने फिर सीधी साइट से भी, ऐसे सीधा-सीधा बनना है, टोटल हमारे पास यहां पर 180 फंदे हैं यहां पर हमने 90 फंदे तक हमने बुनाना है 90 तक आप इसी तरह से सीधा सीधा बना ले तो सीधा सीधा बुनते हुए मैंने 88 फंदे मैंने इसमें बना लिये हैं अब यहां पर आकर हमने फंदे गटाने हैं जब भी हम फंदे गटाएंगे यह सीधी साइड से गटाएंगे ये दो फंदे गटा देंगे हम center में और ulti slide में हमने कोई फंदा नहीं गटाना, ulti side से ulti side से हम कोई फंदा नहीं गटाएंगे, सीधी side से हम दो फंदे गटाएंगे, हर बार तो यहां 88 फंदे डालने के बाद, यहां पर हमने एक marker ले लेना है 88 फंदे डाले उसके बाद हमने 2 का एक बनाना है तो यह हमारा 89 और 90 यहां तक हमारा division होती है half half की तो यह last जो 2 फंदे हैं हमारे यह 2 का हमने 1 बना दिये बीच में हमने एक ऐसे marker लगा देना है कोई भी आप marker लगा दे फिर आपको फंदे गिनने के जुरूट नहीं पड़ेगी बार मार करके हमने एक इस तरफ फंदा कम करना है एक हमने इस तरफ करना है तो 88 फंदे डालने के बार मैंने 2 का एक बना दिया तो इस तरफ यह 90 हो गई यूज़ अब यह 90 बचे हैं हमारे पास इस तरफ तो शुरू में हमने एक फंदा कम करना है इस तरफ हमने ऐसे नहीं उठाना इस तरफ हमने पहले एक फंदा ऐसे ले लिया फिर ऐसे ले लिया फिर इन दोर्नों को ऐसे लेकर बाकिस लाई हमने सारी उसी तर से बनानी है सीधा सीधा बुनते हो बस यह हमने जो बीच में मारकर लगाया है हर बार हमने सीधी साइड से एक इस तरफ कम करना है एक हमने इस तरफ करना है उल्टी सलाई हमने उसी तरह से बनानी है उल्टी सलाई हमने सारा यह सीधा बुन लेना है उल्टी स्लाई तो इसमें हमने कोई नहीं बनानी सीधा सीधा बुना है हमने बस सीधी साइड से हमने दो फंदे कम करने है उल्टी साइड से हमने कोई फंदा कम नहीं करना तो यह सेकंड स्लाई मेरे कंप्लीट हो गई अब थर्ड चाइँ हमने बनानी है यह देखें यह उल्टी साइड है इस तरफ से हमने सारा सीधा सीधा बुनना है सीधी सीधी साइँ हमने डालनी है दोनों तरफ से और यह साइँ में हमने यहां बीच में आकर उल्टी साइड से हमने बीच में आकर कुछ भी गटाना नहीं ह सिंपल बुनाई करेंगे हम बिना गटाई के यह थर्ड सलाई में जब यह मारकर आगया तो मारकर को आपने इस तरह से ले लेना है इसके वाद फिर उसी तरह से बुनना है मारकर लगाने का यह फाइदा है कि उससे आपको ध्यान रहेगा करना मारकर के एक हमने इस तरफ कम करना है सीधू साइट से और एक हमने दूसरी तरफ उसके कम करते हैं तो यह थड रद स्लाइय तो उसी तरह ऐसЕ आप मारकर तक सिधा सिधा बुंते हुए चले जायें यह फॉर्थ सी में महारकर तक बुन लिया अब यह हमारे सीधी साइड है, सीधी साइड से हमने दो फंदे घटाने है एक हम मारकर से पहले दो का एक बना देंगे, इस तरह से मारकर को दूसरी सलाई पर लेंगे और यहां पर हमने जो घटाना है यह इस तरह से एक ले लिया यह दूसरा ले लिए इन दोनों को हमने इस तरह से दो का एक बना देना है बाकिस लाई हमने उसी तरह से बनानी है तो इसके बाद फिर आप उल्टी तरफ से भी सीधा सीधा बुन ले तो ऐसी हमें यहाँ पर यह देखिए यह जो सट्राइब्स आई है यह यह यहाँ पर हमने चार बनानी है कि अब उल्टी साइड में हमने कुछ भी कम नहीं करना कोई फंदा नहीं कटाना तो इस तरह से सीधा सीधा बनाते हुए मैंने साथ सलाईयां कम्प्लेट कर ली है अब यह एट सलाई है हमारी और यह हमारी सीधी साइड है अब हमने धागा चेंज करना है कलर हम चेंज कर लेंगे उसी तरह से हमने बनाना है स्टार्ट हमने उसी तरह से करना है और यहां पर आप वाइट और मजंटा कलर की गांट लगा दें तो यह दो फंते रहे हैं हमारे यहां पर मार्कर के पास तो यह दो का हमने एक बना देना है मार्कर को इस तरफ लेंगे और दो का एक बनाएंगे बाकी सलाई हम इसी तरह से सीधी बनाएंगे सीधा सीधा बुनते रहेंगे यह देखे हर बार हमने सीधी तरफ से दो फंदे सेंटर में कम कर देने हैं उल्टी साइड हमने उसी तरह बुन लेने हैं बिना घटाएगे फिर हम सीधी साइड आएंगे तो दो फंदे हम सेंटर में कम कर लेंगे और ये पोंचु बनाने के लिए फंदे आपने उसी तरह से डालने हैं जैसे मैंने डालने हैं उससे फिर आपका ये स्टार्ट में इस तरह से आएगा तो इस तरह से हम बनाते जाएंगे जैसे ये एक, दो, तीन, चार, इसकी सट्राइपस आई हैं मजंटा कलर की, इसी तरह से वाइड कलर की भी चार आई हैं, एक, दो, तीन, और ये चार, और चार, चार हम इस तरह से बनाते जाएंगे, यहां पर हम फिर से दूसरा कलर ईटाइब हम इस तरह से बुंनething ऊश elements की उसी तरह से उन शुरूड करना है यह जो हमारक्ट है यहां से ले करें अच्छा नहीं होना चाहिए अगर यहां से कह दो आपके यह वाली questionnaire सारे खिंच जाएगी यह देखिए यह इस तरह से रहना चाहिए तो इस तरह से फिर बनाते हुए मैंने यह एक साइड मैंने बना ली है यह देखिए यह ऐसे आएगी तो यहां से हम गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, टोटल मैंने पंदरा सट्राइब से इसमें बनाई है तो फिर आप भी इतना ही बना लें हर बार सीधी तरफ से आप दो फंदे कम करें उल्टी तरफ जब हम जाएंगे, उल्टी साइड तो वहां पर हम कोई भी फंदा कम नहीं करेंगे और हर बार जब आप धागा दूसरा धागा चेंज करेंगे तो यह आपने खींच के नहीं रखना अगर यह खींच के रखेंगे तो यह आपकी सारी साइड फिर खिची-खिची रहेगी तो इस तरह से बनाते हुए मैंने यहां से हम गिनेंगे तो 15 रो मेरे 15 रो कुंपलीट हो गई है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चोधा बंदर अब हम इसे बंद कर देंगे तो पहला बंद हमने फिर से आठ नंबर की स्लाइपर किया है इसे ताकि उपर से फंदे हमारे खिचे-खिचे ना रहे हैं फिर हमने नेक्स्ट बून लिया अब हमने बैक वाला पिछला फंद उतार कर ऐसे स्लाइश से गिरा देना है फिर से देखिए फिर हम नेक्स्ट बूनेंगे तो इसी तरह से हमने सारे फंदे बंद करने हैं और बीच में जाकर जहां पर हम दो का एक बनाते हैं सीधी साइड से तो वहां पर भी हमने कोई फंदा यहां पर कम नहीं करना इस बार बंद करते वक्त हमने इसी तरह से बंद कर देने हैं बिन यहांस में आकर भी मैंने यह सीधा बुनके, इसको हमने असे निकाल दिये, कि यहां पर हम धागे को काट देंगे, थोड़ा सा हम यहां पर धागा रख लेंगे, जिससे हम इसकी सिलाई करेंगे, अब हम पहुंच चुकी शिलाई करेंगे तो शिलाई करने के लिए हमने यह दोनों सीधी साइड अंदर कर लिए और दोनों जो उल्टी साइड से हैं यह हमने बाहर निकाल लिए फिर हम यहां पर बैक स्टिच से स्लाई करेंगे जब हम दो रंगों के अपने निटी वर्क की सिलाई करते हैं तो हमने ध्यां से करने होती है हम अससे सीध formats से साथ-सा देखते जाएंगे से ट्राइप के साथ स्जाइप मिल लाएंगे फिर हम इसे सिलेंगे तो जब हमने शुरू किया यहां हैю answers iOS मिला ली दोनों से ट्राइब तो ऐसे हम आगे को गए फिर हमने बैक स्टिच लेना है यहां पर हम आगे को गए थे अब हमने बैक की तरफ आना है इस तरह से फिर हम आगे की तरफ जाएंगे आगे को जाएंगे फिर हम यहां से बैक को आएंगे तो इसे हम बैक स्टिच कहते ह fifth और जब हमने यह वहला portion करना है तो दूनों को ऐसे मिला लेना है सीधी साइट से देखकर की दोनों साइट की मजंटा कलर कि से ट्राइप ऐसे मिलनी चाहिए कि ऐसे तरह से हमने साथ साथ देखते जाना है इस तरह से जब हम सिलेंगे तो ये इस तरह से सट्राइप सापस में मिलती जाती है सीधी साइड से हमने साथ साथ देखते जाना है तो इस तरह से हमने पोंचू को दोनों साइड से सिल दिया है और ये देखे इसकी फिन्शिंग भी आई है सट्राइप मिली है और ये मैंने जो सिला है यह थोड़ा अलग तुरिकी से सिला है इसकी वीडियो भी मैं डाल दूंगे कि यह किस तरह से हमने सिला है अब यहां नेक के ऊपर हम पॉंचों की किनारी बनाएंगे और किनारी मैंने क्रोश्ये से बनाई है तो यहां पर हम neck के उपर धागा start कर लेंगे white color से हमने यह बारीक किनारी बनाई है किनारी आप अपने मन से जो भी बनाना चाहे बना सकते हैं यहां पर पहले हमने यह धागा start कर लिया इसी जगा से इम प्लेस पर हमने फिर से crochet hook डालके यह single crochet बना लिया फिर हमने यहां पर तीन chain लेनी है एक दो तीन तीन चैन ली हमने और यह single crochet जो हमने बनाया है इसके यह दो दागे उठाकर हमने यहां पर फिर से single crochet बनाया है फिर हमने एक skip करनी है और next में हमने ऐसे देखे एक हमने chain skip की next में हमने ऐसे फिर से सिंगल क्रोशे बनाया ये दो को हमने एक बना दिया फिर से देखिए एक, दो तीन हमने चेन ली ये सिंगल क्रोशे के दो धागे हम उठाएंगे इस तरह से ये दो हो गए फिर हमने एक स्किप की नेक्स्ट में हमने फिर से सिंगल क्रोशिय बनाया एक, दो, तीन फिर से सिंगल क्रोशिय बनाया एक स्किप करेंगे नेक्स्ट में हम ऐसे सिंगल क्रोशिय से जोईन करेंगे तो इस तरह से ये बारी किनारी बनती जाएगी तो हम इस तरह से किनारी बनाते हुए सेंटर में आ गए हैं तो सेंटर में आकर मैंने जैसे हमने सारे दो स्किप एक यहां पर हम स्किप करते हैं नेक्स में हम सिंगल क्रोशे से जोईन करते हैं तो सेंटर में आकर हमने दो स्किप किये हैं यह दिखे यह सेंटर वाल हमारे दो हो है स्टिच तो यह जो हमारा फर्स्ट यहां से स्टिच है यहां पर हम जॉइन करेंगे बीच में हमने एक और दो स्किप किये हैं दो हमने यहां पर इसलिए स्किप किये हैं क्योंकि यह सेंटर है तो फिर इससे ऐसे दो skip करने से corner बनेगा यहाँ पर यह हमारे दो बीच वाले stitch हैं एक के उपर हमने single crochet बनाया अब हमने 3 chain नहीं ली यहाँ पर फिर हमने दूसरे के उपर भी single crochet बना दिया इस तरह से तो इसके इस तरफ हमने दो छोड़े हैं skip किये हैं तो यह center वाले जो दोनों हैं यह एक stitch है एक यह हैं दोनों के उपर हमने एक एक बर single crochet बना दिया अब हमने इसके इस तरफ दो skip किये हैं तो इस तरफ भी हम दो skip करेंगे यहाँ पर हमने 3 chain ली 2, 3 फिर हम 1 skip करेंगे, 2 करेंगे, 3rd में ऐसा सिर्फ हमने center में किया है ताकि वहाँ पर center में अच्छे से corner बने इसके बाद हम एक एक skip करेंगे एक skip करेंगे, next में हम ऐसे single crochet बनाएंगे 1, 2, 3 फिर हम इस तरह से बनाएंगे, 1 और 2, second में हम ऐसे single crochet बनाएंगे, तो इस तरह जो हमने center में 2-2 skip किये हैं और बीच में 2 बार हमने double crochet बनाया है उससे फिर यह हमारा corner अच्छे से बनता है अगर हम बीच में भी बना देंगे तो यह दोनों आपस में ऐसे first जाएंगे और फिर corner नहीं बनेगा तो इसी तरह से फिर हमने यह सारा बैक का भी बनाना है यहां पर corner इसी तरह से बनेगे और यहां पर आप नीचे या तो आप यहां पर पॉंपॉं की लैस बना ले या फिर आप यहां पर वूल से बनाकर जैसे हम फंदने बनाते हैं वैसे बनाकर हम यहां पर बना सकते हैं तो जैसे भी आप इसको बनाना चा तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से आप देख सकते हैं, अब हम यहां नक के ओपर भी किनारी बनाएंगे, तो किनारी बनाने के लिए पहले हमने यहां से ऐसे धागा स्टार्ट कर लेना है, एक चेन बनाएंगे, और यहीं पर, सेम प्लेस पर हम फिर से सिंगल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, तीन चेन लेंगे, तीन चेन लेकर हमने यह सिंगल क्रोशे के दो धागे उठाकर, ऐसे फिर से सिंगल क्रोशे बनाया, एक चेन स्किप्ट करेंगे, next में फिर से हम single crochet बनाएंगे फिर देखिए एक, दो, तीन तीन chain ली और यह जो हमने single crochet बनाया हुआ है इसके हमने यह दो धागे उठा लिए और फिर से हमने single crochet बनाया एक chain skip करेंगे next में फिर से single crochet करेंगे इस तरह से फिर एक, दो और तीन, तीन चेन लेंगे इसी तरह से हमने ये सारी किनारी बनानी है एक और दो सेकिन में हमने इसे ऐसे सिंगल क्रोशेर यहां पर बना देना है तो इस तरह से ये किनारी बनती जाएगी तो इस तरह से ये किनारी बने किनारी आप अपनी मर्जी से कोई भी बना सकते हैं यह मैंने यहां पर बारीक किनारी की है इससे पहले मैंने जो कानेजी की ड्रेसिज अप्लोड की हैं उसके उपर मैंने कई तरह की किनारी बनाई है तो कोई भी आप किनारी बना सकते हैं और यहां सेंटर में आकर दिखिए सेंटर में आगे हम सेंटर में ये दो हमारे हैं जो हम फंदे कम करते हैं टिक्रीज करते हैं जहां पर तो इससे पहले हमने ये जो दो हैं पहले हमने एक स्किप करके सेकिंड में बनाया है तो सेंटर में आकर हमने दो स्किप करके और थाड म बनाया हमने फिर जो हमारा दूसरा स्टिच है सेंटर का फिर उसके उपर भी हमने सिंगल क्रोशिय बनाया दो बार सेंटर में आकर हमने सिंगल क्रोशिय बनाना है इससे हमारा कॉर्ला रच्छे से बनेंगा और यहां पर सिंगल क्रोशिय के इस तरफ हमने दो हमने छोड़े ह तो इस तरफ भी हम दो स्किप करेंगे यहां पर एक दो तीन और यह दो धाके उठाकर सिंगल क्रोशिया बनाया फिर हमने एक और दो स्किप करेंगे थार्ड में हम फिर से ऐसा सिंगल क्रोशिया बनाएंगे एक दो तीन तो सेंटर में आकर हमने दो बार बीच में जो हमने फ उसके इस तरफ भी हमने दो चोड़े इस तरफ भी दो चोड़े और इस तरह बनाने से यह हमारा कॉर्नर अच्छे से बनेगा अगर आप बीच में इस तरह से नहीं चोड़ों गए तो यह दोन्नों आपस में इस तरह से फस जाएंगे इसी तरह से बिर आप ये सारी किनारी बना लें तो इस तरह से पोंचों की दोने तरफ की नेक सब्सक्राइब औहरें और अब हम यहां पर एजिंग करेंगे इसकी कि न रogn गया किसी μी तरह से हैं इस से पहले जो मैंने क्रोश्य से पॐंचू बना कर अपलोड किया है उसके उपर मैंने यह पॉम पॉम के इजिजिंग बताई है कि यह किस तरह से करते हैं और उससे पहले एक और मैंने अपलोड किया है पॉंचो उसके उपर हमने इस तरह से की है तो दोनों एजिंग में ने बताई हुई है जो भी आपको पसंद हो वो आप इसके नीचे कर सकते हैं तो इस तरह से पूंचू के एज पर मैंने पॉंपॉं लेस का बॉर्डर बना दिया है और यहां पर मैंने इसके फुलार बनाकर लगा दिया है आशा करती हूं यह पूंचू आपको पसंद आएगा अगर यह अपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू